जिस लाल डायरी के बारे में भ्रष्टाचारियों की टोली इनकार कर रही थी, उस लाल डायरी का ट्रेलर आपके सामने लेकर आया हूँ। जनता के टैक्स के पैसे से हज़ारों करोड़ रुपया इन भ्रष्टाचारियों की भेंट चढ़ गया इस लाल डायरी में से होते हुए। और इसके साथ साथ अपने विरोधियों को निपटाने का काम भी रहा और उनको ब्लैकमेलिंग का काम भी शुरू हो गया। प्रताप सिंह खाचरियावास जैसे कई मंत्री भी इस लपेटे में आ सकते हैं। लाल डायरी में 26 करोड़ गौतम श्रीनिवास से आए थे। और गौतम श्रीनिवास कौन है? साउथ इंडिया का एक डम्मी व्यक्ति। उस खेल के पीछे असली खिलाड़ी तो नेता और कुछ अफसर थे। अब आप समझिए कि खेल हुआ कैसे। ट्रकों का वज़न तोलने के लिए एक मशीन अगर आप खरीदना चाहें तो ऑनलाइन एक लाख पच्चीस हज़ार रुपए में खरीदने के लिए उपलब्ध है। लेकिन यही मशीन आप अगर सौ दो सौ की संख्या में खरीदना चाहेंगे तो आपको वही मशीन पिचानवे हज़ार में मिल जाएगी। अफसरों और नेताओं ने वही पचानवे हज़ार की मशीन गौतम श्रीनिवास की कंपनी एमवीआर टेक्नोलॉजी से लगभग पंद्रह लाख में खरीदी। अगर मशीन पचानवे हज़ार की होती तो भी कोई बात नहीं थी, लेकिन मशीन तो कबाड़ी से ली हुई थी, पाँच हज़ार की भी नहीं थी।
मैं क्या करूँ, इसके सामने दो गाड़ियाँ तोली है, दोनों गाड़ियाँ वेट में कोई पंद्रह टन अंतर दिखा रही है, कोई बीस टन अंतर दिखा रही है। इससे पहले मैं चार जॉइंट रिपोर्ट कर चुका हूँ, वो चारों में मशीन फेल थी, आज ये पांचवी बार भी फेल है। अब हम पे अननेसेसरी प्रेशर ना बनाया जाए मशीन यूज करने का।
कारण यह था कि इसका जीएसटी नहीं चुकाना पड़ता है। अगर जीएसटी चुकाना पड़ता तो यह ऑन रिकॉर्ड बोलता रहता और सेंट्रल एजेंसियों की नज़र में आ जाता। अब मैं इस खेल को विस्तार से समझाता हूँ। आपके सामने आ चुका है एमवीआर टेक्नोलॉजी नाम की फर्म, जबकि वास्तविकता यह है कि जब इसको टेंडर दिया गया करोड़ों रुपए का, उस समय तक इसके पास कोई भी दस्तावेज़ इस टेंडर को लेने में सक्षम था, इसके पास था ही नहीं। जब हमने खोजबीन की, इसकी वेबसाइट देखी तो उसके वेबसाइट पर कोई सामान है ही नहीं। एक एलईआई नंबर होता है किसी भी फर्म या कंपनी के प्रमाणीकरण का, वह जिस दिन वर्क ऑर्डर जारी होता है उस दिन लिया जाता है। अब सवाल आता है जिसके पास जीएसटी नंबर राजस्थान में है ही नहीं, उस व्यक्ति को काम भी दे दिया, टेंडर मिल भी गया और पेमेंट करने की जब बारी आई, उससे कुछ दिन पहले उसने जीएसटी का रजिस्ट्रेशन लिया, लेकिन एड्रेस बिल्कुल फर्जी। उस एड्रेस पर एमवीआर टेक्नोलॉजी नाम की कोई चीज़ है ही नहीं। मैंने खुद वहाँ जाकर देखा कि ऐसी कोई एमवीआर टेक्नोलॉजी नाम की कोई दुकान है भी क्या जिस पर जीएसटी लिया गया हो। जीएसटी का जब वेरिफिकेशन होता है तो पता लगता है ऐसी कोई है ही नहीं, वो सस्पेंड भी हो जाती है, लेकिन इस दौरान भुगतान हो जाता है उसको। अब आप समझिए कि जीएसटी के नाम पर भी करोड़ों रुपए इस गौतम श्रीनिवास के डमी चेहरे के नाम पर राजस्थान के अफसर और नेता खा गए और उसके वहाँ से 26 करोड़ रुपए लाल डायरी में से होते हुए इन नेताओं, अफसरों, अपराधियों और भ्रष्टाचारियों के पास चले गए। अब आप इस मशीन को देखिए, परिवहन विभाग खुद एक वीडियो बना बना कर कह रहा है, लेटर लिख लिख कर कह रहा है ये तो कबाड़ है, कचरा है। परिवहन मंत्री बृजेंद्र ओला ने जाँच करने के आदेश दिए, लेकिन जाँच करने के आदेश मुख्यमंत्री कार्यालय से हवा हो गए, क्योंकि यह पैसा तो लाल डायरी में गया था। यह पूरा मामला जब आप समझेंगे तो इस पूरे मामले में प्रताप सिंह खाचरियावास को बलि का बकरा बनाया गया है और प्रताप सिंह खाचरियावास के खिलाफ एफआईआर भी दर्ज हो सकती है और ईडी भी उसके खिलाफ कार्रवाई कर सकती है। राजस्थान विधानसभा में राजेंद्र गुढ़ा पर इतने सारे नेता क्यों अचानक टूट पड़े? क्योंकि कुछ को तो लगता था कि हमारा कौन कौन सा काला घोटाला डायरी में आ गया है और कुछ लोगों को लग रहा था कि हमारे नाम से क्या क्या गलत काम हो चुका है। यह तो एक एग्जाम्पल है, उदाहरण है। इस डायरी में ऐसे कई सारी एंट्रियां हैं जो नेताओं को ब्लैकमेल करने में भी काम आती है और इन नेताओं के माध्यम से पैसे जो लाल डायरी में गए, उन लाल डायरी के माध्यम से गलत लोगों तक पहुंचे, बेईमानों तक पहुंचे, वह भी काम किया गया। इतना बड़ा भ्रष्टाचार धड़ल्ले से कैसे हो जाता है? क्योंकि वो जानते हैं कि राजस्थान की एसीबी को तो उनके पीछे छोड़ा जाता है जो इन नेताओं को पैसे नहीं दे रहे हैं। भ्रष्टाचार करने के नए नए तरीके राजस्थान में ईजाद किए गए हैं इन लोगों के द्वारा। यह कंपनी का मामला तो एक तरह का बताया है, ऐसे कई तरीकों से भ्रष्टाचार कर रहे हैं। सेंट्रल एजेंसियां, ईडी, सीबीआई, इनकम टैक्स और जितनी भी एजेंसियां हैं जल्द ही बड़ा खुलासा करेगी और ये सारी चीजें जनता के सामने होंगी। इतना बड़ा घोटाला खोलने के लिए मुझे चार घंटे लगे, उसमें भी एजेंसियां मेरे पीछे पड़ गई। मेरे घर के पास पास मैं जहां जहां जा रहा हूं वीडियो बनाने के लिए मेरे पीछे पीछे चलनी शुरू हो गई। अब आपको लग गया होगा कि ये जो कानून व्यवस्था में बनाए रखने के लिए जो लोग थे वो किस काम में लगे हुए थे, लेकिन आपको यह भी पता है कि यह सच्चाई या देशभक्ति का काम ये जनता के हितों के लिए किया जा रहा है, जनता की जानकारी में रहना चाहिए। राजस्थान साढ़े पांच लाख करोड़ के कर्जे के नीचे आसानी से नहीं आया है। इन सब लोगों ने बहुत मेहनत की है उसको इतने कर्जे में डुबाने में। वजन करने वाली मशीन पचानवे हजार में अच्छी कंडीशन में आ जाती, पांच साल की वारंटी भी मिल जाती, लेकिन इन लोगों ने वही मशीन, कबाड़ की मशीन पंद्रह लाख में खरीदी और उल्टा उसके मेंटेनेंस का पैसा भी अलग से दिया। लगभग इकतीस करोड़ रुपए इस आदमी के नाम से भुगतान दिखाए गए और पहुंचे लाल डायरी में, और लाल डायरी से पहुंच जहां पहुंचे वो सब आपको पता। ये जो आदमी है गौतम श्रीनिवास, ये राजस्थान का नहीं होकर के साउथ इंडिया का है। और आपको इससे भी ज्यादा आश्चर्य तब होगा जब आपको अगले वीडियो में यह पता चलेगा कि इसके नाम से इन्हीं राजस्थान सरकार के नेताओं और अफसरों ने एक हजार करोड़ के टेंडर जारी कर दिए हैं और उन टेंडरों में फर्जी दस्तावेज भी बनाए गए हैं। यह भी हो सकता है कि जिस आदमी के नाम से यह सारा काम चल रहा है उसको पता ही नहीं हो, या उसको बीस तीस हजार रुपए तनख्वाह पे काम ले रहे हो और उसके नाम से सारा धंधा राजस्थान के नेता और अफसर कर रहे हो। जिस प्रकार प्रताप सिंह खाचरियावास को फंसाया गया है, हो सकता है उसी प्रकार कई सारे एमएलए और मंत्री को मुख्यमंत्री ने फंसा रखा हो।
मेरा तो यह भी कहना है कि जनता के सामने आकर के आप बता दीजिए कि क्या क्या खेल कैसे कैसे किया गया है, ताकि आने वाले समय में जब आप पर परेशानी आए तो आप उसको ढंग से फेस तो कर सके। अगर आपने यह नहीं किया और पकड़े जाने पर आपने यह बात बोली कि मुझे फंसाया गया है, तो जनता आप पर विश्वास नहीं करेगी। नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।